हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है भाई? सब बढ़िया, एकदम बढ़िया ही होना चाहिए बेटा। तो लेकर आए हैं आपके लिए JEE ADVANCED 2023 में एक name reaction, एक कदम जेई की ओर। तो बेटा इस तरीके से अपन reaction को यहां पर सेलेक्ट कर रहे हैं जिनका पोर्शन बहुत ज्यादा है जेई एडवांस में, जिनके क्वेश्चंस, जिनके कॉन्सेप्ट ज्यादातर पूछे आते हैं जेई एडवांस में। अच्छे अच्छे इंटीजर बन सकते हैं, अच्छे अच्छे पैसेज बन सकते हैं जेई एडवांस में। ऐसे क्वेश्चंस को ही, ऐसे रिएक्शंस को ही अपन यहां पर अपन डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि बेटा अब एक बात हमेशा आप ध्यान रखना कि मंजिल है ना, मंजिल पाने के लिए अपने को बहुत हौसला चाहिए, बहुत हौसला चाहिए। और एक बार आपने हौसले और हिम्मत को अपने थाम लिया ना, तो मंजिल दूर नहीं है बेटा, अपने को मंजिल मिलेगी, जरूर मिलेगी। तो चलिए नेक्स्ट reaction के साथ शुरू करते हैं ये चैप्टर, जिस reaction का नाम है SN1 reaction. किसी भी reaction को अगर अपन को समझना है तो मैंने आपको हमेशा कहा है, आप उसके नाम में जाइए, उसके नाम में उसका मतलब बहुत अच्छे से क्लियर पता चलेगा आपको। अब क्या समझाना चाह रहा है ये SN1 reaction? भाई एस का मतलब तो हमें पता है सब्स्टिट्यूशन होता है, एन का मतलब न्यूक्लियोफिलिक होता है, इस वन का क्या मतलब है ये हम मैकेनिज्म में समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या आती है, क्या होता है यहां पर। तो यहां क्या होता है बेटा, यहां एक एल्काइल हैलाइड लेते हैं हम। क्या लेते हैं यहां पे आप? Alkyl halide. जैसे मान लीजिए मैंने यहां एल्काइल हैलाइड मैंने लिया है, जहां वेज पर मैंने हाइड्रोजन रख दिया है और डैश पे मैंने यहां पर ब्रोमीन रख दिया है, और ये रहा सी एस थ्री, ये रहा सी टू एच फाइव। कुछ इस तरीके से अपन ने चीजों को यहां पर सब्स्टिट्यूट किया। अब यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं यहां पर न्यूक्लियोफाइल ले रहा हूं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि सर ये न्यूक्लियोफाइल कैसा होना चाहिए, तो बेटा ये न्यूक्लियोफाइल वीक न्यूक्लियोफाइल होगा। ये कैसा न्यूक्लियोफाइल होगा? ये एक वीक न्यूक्लियोफाइल होता है। अब बात आती है कि सर ये वीक न्यूक्लियोफाइल पहचानोगे कैसे आप, हम कैसे जानेंगे कि वीक न्यूक्लियोफाइल कैसा दिखता है? तो बेटा वीक न्यूक्लियोफाइल हमेशा न्यूट्रल दिखेगा आपको, कोई चार्ज नहीं होगा, न्यूट्रल। जैसे वाटर वीक न्यूक्लियोफाइल है, H two S weak nucleophile है, H C N weak nucleophile है। मतलब कहीं ना कहीं आपको न्यूट्रल फॉर्म में वो मिलने वाले हैं। तो मैं क्या बोलूंगा कि ये क्या है, ये एक वीक न्यूक्लियोफाइल है। अब बात आती है कि सर वीक न्यूक्लियोफाइल तो रिएक्टिव भी नहीं होता है, आप हैलाइड को कैसे निकालोगे, फिर कैसे सब्स्टिट्यूट करोगे हैलाइड को? इसी रीजन से हम जो यहां सॉल्वेंट लेते हैं ना बेटा, वो सॉल्वेंट लेते हैं हम पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट।
ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में क्या प्रेजेंट होता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होता है? Hydrogen bonding. फिर एक बात आई कि सर हाइड्रोजन बॉन्डिंग का यूज क्यों कर रहे हो आप, क्या रीजन है हाइड्रोजन बॉन्डिंग का? आप कभी तो ले रहे हो कभी नहीं ले रहे हो। भाई न्यूक्लियोफाइल जब अटैक करने जा रहा था SN2 reaction में तो मैं डिस्टर्बेंस नहीं चाहता था। अब तो न्यूक्लियोफाइल अटैक ही नहीं कर रहा है, लिविंग ग्रुप को कौन निकालेगा? कोई ऐसी चीज जो अट्रैक्शन में यूज आए, और अट्रैक्शन में कौन यूज आती है? Polar protic solvent. तो यहां क्या होता है बेटा, ये जो सॉल्वेंट है जैसे मान लीजिए वाटर है, अब ब्रोमीन क्या करता है, ब्रोमीन इसके साथ अट्रैक्शन शो करता है इसके H plus के साथ, और काफी सारे वाटर मॉलिक्यूल में जब ये H plus के साथ अट्रैक्शन होता है तो एक बॉन्ड तो बनने लगता है और एक बॉन्ड कहीं ना कहीं टूटने लगता है। तो SN1 का सबसे पहला स्टेप ही यही है कि यहां रिएक्टेंट से लिविंग ग्रुप रिमूव होता है। इन बातों को अभी अपन यूज करेंगे। और जब लिविंग ग्रुप रिमूव हो रहा है तो बताइए बेटा मुझे, CH3 है, C2H5 है, हाइड्रोजन है, क्या फ्री वैलेंसी का मतलब है पॉजिटिव चार्ज? इसका मतलब इसमें बनता है इंटरमीडिएट। क्या बनता है? इंटरमीडिएट। क्या यही स्टेप सबसे स्लोएस्ट होगा? क्योंकि यार कोई सिग्मा बॉन्ड का टूटना कोई फास्ट स्टेप तो नहीं हो सकता, क्योंकि सिग्मा बॉन्ड तो एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। तो क्या यही स्लोएस्ट स्टेप है? और बेटा जब स्लोएस्ट स्टेप यही है तो बताइएगा आरडीएस स्टेप भी कौन सा होगा? क्या आरडीएस स्टेप भी कहीं ना कहीं लिविंग ग्रुप का निकलना ही होगा? अब कार्बोकैटायन फॉर्म हो चुका है, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो चुका है इंटरमीडिएट में। इसका मतलब जितना तगड़ा कार्बोकैटायन होगा क्या उतनी तगड़ी रिएक्टिविटी होगी। यहां तक मेरे ख्याल से बात क्लियर हो गई होगी। अब जब कार्बोकैटायन बन चुका है, अब क्या होना चाहिए था? अब यहां न्यूक्लियोफाइल को अटैक करना चाहिए था। अच्छा, न्यूक्लियोफाइल कैसा था? वीक। हमने यहां मान लीजिए वाटर ले लिया है, तो क्या वाटर का अटैक कार्बन के sp2 hybridisation मतलब प्लेनर क्वांटिटी में हो रहा है? प्लेनर में तो अटैक ऊपर से भी हो सकता है और नीचे से भी हो सकता है। इसका मतलब यहां पर अगर मैं एंटी अटैक करूं तो इन्वर्जन भी पॉसिबल है। इसका मतलब यहां इन्वर्जन भी होता है, साथ ही साथ अगर सेम साइड से अटैक करूं तो रिटेंशन भी होता है। तो यहां पर 50% inversion and 50% retention product form होता है। अगर मैं यहां प्रोडक्ट की बात करूं तो बताइए प्रोडक्ट में क्या वेज पे H है? अगर रिटेंशन बना रहा हूं तो रिटेंशन का मतलब जिस साइड हैलाइड लगा था उसी साइड मैंने वाटर का अटैक किया और OH लगा दिया है। क्या ये कहीं ना कहीं इन्वर्जन है या रिटेंशन है? बेटा जिस साइड हैलाइड था उसी साइड तुमने सब्स्टिट्यूशन किया है, मतलब ये कैसा है? रिटेंशन है।
और अगर ऑपोजिट साइड मतलब वेज पे डैश पे हैलाइड है और वेज पे मैं OH को रख दूं, इसका मतलब अब क्या मैंने इन्वर्जन किया है, और बेटा इन्वर्जन किया है इसीलिए मैंने चीजों को उल्टा कर दिया है। तो ये कैसा प्रोडक्ट है? इन्वर्जन। तो यहां इन्वर्जन भी बनता है और रिटेंशन भी बनता है। अब जरा बेसिक बेसिक पॉइंट को देखिए क्या क्या हुआ होगा। क्या मुझे क्लियरली पता लग रहा है कि सबसे पहली चीज है लिविंग ग्रुप का निकलना। तो क्या मैं सबसे पहले लिविंग ग्रुप की रिमूवल टेंडेंसी को चेक करूंगा? तो सबसे पहला पॉइंट हो गया लिविंग ग्रुप की रिमूवल टेंडेंसी, ये हम लिखेंगे अभी। वीक न्यूक्लियोफाइल है तो यहां न्यूक्लियोफाइल तो रिएक्ट नहीं करने वाला, तो क्या रेट सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट पे डिपेंड करने वाली है? तो बताइएगा जरा नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो क्या मुझे दिख रहा है कि रिएक्टिविटी में सबसे पहला पॉइंट आना चाहिए था लिविंग ग्रुप टेंडेंसी। और मुझे पता है लिविंग ग्रुप टेंडेंसी में I negative, then B R negative, then C L negative and then F negative. क्या मैं लिख सकता हूं कि रेट किस पे डिपेंड कर रहा है? बेटा रेट की अगर हम बात करें तो क्या रेट सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल तो वीक है। इसका मतलब क्या मैं कह सकता हूं कि रेट किस पे डिपेंड करेगा? सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट पे। और जब सिर्फ और सिर्फ रिएक्टेंट पे डिपेंड करेगा तो बताइए बेटा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन भी क्या होना चाहिए था? ऑर्डर ऑफ रिएक्शन वन होना चाहिए था। बेटा मॉलिक्यूलरिटी क्या होती है? मॉलिक्यूलरिटी का सिंपल सा मतलब होता है कि एक टाइम में कितने लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं। तो क्या यहां सिर्फ एक ही इन्वॉल्व हो रहा है, वो है रिएक्टेंट। तो बताइए क्या मैं लिख सकता हूं कि इसकी मॉलिक्यूलरिटी भी क्या होगी? वन। और वन को हम क्या बोलते हैं? यूनिमॉलिक्यूलर। अब जो SN1 का नाम पड़ा है ना, वो यहीं से पड़ा है। Order of reaction one, molecularity one, nucleophilic substitution unimolecular. क्या अब आपको समझ में आया कि ये वन कहां से आया है? लिविंग ग्रुप पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है भाई। अच्छा, कहीं ना कहीं मैं प्रोडक्ट की बात करूं तो क्या प्रोडक्ट में इन्वर्जन भी बनेगा और रिटेंशन भी बनेगा? इसका मतलब इन्वर्जन भी पॉसिबल है एज वेल एज रिटेंशन भी यहां पर पॉसिबल है। अब आप कुछ बातों का ध्यान रखिए यहां पर, जो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कहां कहां पर SN1 नहीं होता है, हमें यह जानना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे की बात। कहां कहां पर SN1 नहीं होता है? क्या आपको ये बात तो क्लियर पता है कि भैया कार्बोकैटायन बन रहा है तो सब कुछ किस पे डिपेंड करना चाहिए था? कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी पे। क्या वन डिग्री कार्बोकैटायन कभी बन सकता है क्या? बेटा वन डिग्री कार्बोकैटायन तो हाईली अनस्टेबल होता है और हाईली अनस्टेबल है, इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि क्या कभी वन डिग्री पे SN1 reaction होगी? कभी नहीं होगी। सेकंड पॉइंट, बैड लिविंग ग्रुप हमने हमेशा देखा है बेटा, बैड लिविंग ग्रुप जब निकलेगा ही नहीं तो सब्स्टिट्यूशन कभी हो सकता है क्या? तो बैड लिविंग ग्रुप कौन होता है हैलाइड में? फ्लोरीन। मतलब अगर फ्लोरीन कनेक्टेड है किसी आर के साथ, वो आर कितना ही अच्छा हो, वो आर टर्शरी ही क्यों ना हो, भैया एफ निकलेगा ही नहीं तो आर पे कैसे सब्स्टिट्यूशन करोगे? मतलब बैड लिविंग ग्रुप के केस में कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा। डबल बॉन्ड के ऊपर पॉजिटिव कभी लगाओगे क्या? बेटा डबल बॉन्ड के ऊपर पॉजिटिव हाईली अनस्टेबल होता है, और जब हाईली अनस्टेबल है तो क्या यहां SN1 reaction हो सकती है? तो ये SN1 reaction कभी नहीं देगा। याद करो सेम SN2 में भी डबल बॉन्ड पे हैलाइड अगर सब्स्टिट्यूट है तो ना तो वो SN2 देगा और ना ही वो SN1 देगा। चलिए आगे की बात करते हैं। ब्रिज हेड कार्बन, मैंने आपको यह भी बताया था SN2 reaction में कि कभी भी ब्रिज हेड कार्बन sp2 नहीं होना चाहता, क्योंकि मैं कभी नहीं चाहूंगा ये तीन तीन कार्बन सेम प्लेन में आए, क्योंकि रिपल्शन बढ़ जाएगा। इसलिए मैं कभी ब्रिज हेड पर अटैक कभी नहीं कर सकता, ब्रिज हेड पे कभी sp2 hybridisation कभी नहीं रख सकता। इसका मतलब कभी भी SN1 reaction नहीं हो सकती। चलिए नेक्स्ट आगे वाली बात करते हैं। आगे वाली बात आती है सुमो ग्रुप। बेटा है तो ये 1 डिग्री ना, जब 1 डिग्री पे बनता ही नहीं है, इसका मतलब यहां पर भी SN1 reaction नहीं हो सकती। मतलब सुमो ग्रुप पे अब किसी के माइंड में ये आ रहा होगा सर आप पॉजिटिव बना के शिफ्ट कर दो, क्योंकि शिफ्टिंग तो होती है पॉजिटिव में, बिल्कुल बेटा शिफ्टिंग होती है, लेकिन जब पॉजिटिव बनेगा तब तो शिफ्ट होगा, पॉजिटिव तो बन ही नहीं रहा ना, तो शिफ्टिंग की बात तो होगी नहीं। मतलब ये चार पॉइंट आपको क्लियर पता लग गए कहां कहां SN1 होगी और कहां कहां पे नहीं होगी। क्या इस पॉजिटिव के बनने पर मुझे क्लियरली पता लग रहा है जितना स्टेबल पॉजिटिव उतनी अच्छी रिएक्टिविटी। क्या मैं कह सकता हूं tertiary carbon then 2 degree carbon then 1 degree carbon. क्या कार्बोकैटायन है तो शिफ्टिंग जरूर होती है, मतलब शिफ्टिंग भी हो सकती है, रिंग एक्सपेंशन भी हो सकता है, और वो सारे काम हो सकते हैं जो अपन ने यहां पर पॉजिटिव में जो हमने सुने हुए। तो हमें यह क्लियर पता लग गया कि यहां पॉजिटिव बनता है, पॉजिटिव बनता है तो रिंग एक्सपैंड भी हो सकती है, रिंग कहीं ना कहीं रिंग रिंग का बड़ा होना, एक्सपेंशन का मतलब होता है रिंग का बड़ा होना, 5 से 6 में कन्वर्जन, 4 से 5 में कन्वर्जन, ठीक है। शिफ्टिंग का मतलब क्या होता है, अपनी स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए वो शिफ्ट करता है, तो शिफ्टिंग भी हो सकती है, ठीक है। चलिए एग्जांपल करते हैं, कुछ एग्जांपल करेंगे तो क्लियर पता लग जाएगा कि किस तरीके से यहां पर क्वेश्चन किए जाते हैं। देखिए क्या सबसे पहला स्टेप क्या होना चाहिए था बताइए, मैकेनिज्म में सबसे पहले स्टेप में क्या हैलाइड रिमूव हुआ था? अच्छा मुझे बताइए हैलाइड रिमूव क्यों हुआ था? क्या पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट के अट्रैक्शन के कारण वो ब्रोमीन रिमूव हुआ था? क्या सबसे पहले स्टेप में क्या मुझे क्लियरली पता लग रहा है कि ये कार्बोकैटायन बन जाएगा? बेटा ये कार्बोकैटायन को जरा ध्यान से देखो, क्योंकि रिंग से कनेक्टेड कार्बन पे जब कार्बोकैटायन बनता है तो क्या ये रिंग एक्सपेंशन का केस है? इसका मतलब रिंग एक्सपेंड कर जाएगी। और बेटा रिंग एक्सपेंशन का केस है तो फाइव मेंबर जब सिक्स मेंबर में कन्वर्ट होगी, मतलब ये बॉन्ड टूट के इससे कनेक्ट होगा। तो मुझे बताइएगा क्या आपको एक्सपेंशन करने में कोई दिक्कत नहीं है? बगल में पॉजिटिव आ जाएगा। और जैसे ही एक्सपेंशन किया, क्योंकि आपको पता है ये पॉइंट यहां टूटेगा तो पॉजिटिव नीचे आएगा, मतलब मैथिल के बगल में पॉजिटिव। लेकिन क्या इससे भी स्टेबल बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। वन टू शिफ्टिंग होगी और फाइनली यहां आ जाएगा। अब क्या करना चाहिए? अब OH को अटैक करना चाहिए और फाइनल प्रोडक्ट में क्या मुझे क्लियरली पता है कि फाइनल प्रोडक्ट टर्शरी अल्कोहल बन जाएगा। जरा ऐसा ही क्वेश्चन ये है बेटा, क्या सबसे पहले आप हैलाइड को रिमूव करोगे और हैलाइड को रिमूव करके आप क्या फॉर्म करोगे? कार्बोकैटायन। और कार्बोकैटायन क्या अपनी स्टेबल पोजीशन पे है या इससे भी स्टेबल पहुंच सकता है? इससे भी स्टेबल ये पहुंच सकता है, मतलब वन टू शिफ्टिंग होगी एंड फाइनली वाटर का क्या हो जाएगा? अटैक हो जाएगा। और वाटर का अटैक करके एक टर्शरी अल्कोहल फॉर्म कर लेगा। ये क्या फॉर्म कर लेगा? एक टर्शरी अल्कोहल फॉर्म कर लेगा। तो करना कुछ भी नहीं है यार, पॉजिटिव लगाओ, शिफ्ट होता है तो कर दो और बाद में न्यूक्लियोफाइल को अटैक कर दो। जरा यहां देखिएगा, यहां मैं थोड़ा सा क्वेश्चन को चेंज करता हूं। यहां मैंने इसको टर्शरी लगा दिया यहां पे, ठीक है। चलिए अब जब मैं हैलाइड को हटाऊंगा, टू डिग्री कार्बोकैटायन है, ठीक है, बन सकता है, कोई बात नहीं। क्या मुझे क्लियरली दिख रहा है कि क्या शिफ्टिंग हो सकती है? लेकिन जब ये शिफ्ट यहां करेगा तो क्या वैलेंसी में हाइड्रोजन नहीं है, वरना मैं हाइड्राइड शिफ्टिंग ही करता। लेकिन क्या यहां पर मैथिल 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 है, तो बताओ शिफ्टिंग कौन सी होगी? वन टू मिथाइल शिफ्टिंग होगी या नहीं होगी? और जब वन टू मिथाइल शिफ्टिंग होगी तो ये अपनी स्टेबल पोजीशन पे मैथिल यहां शिफ्ट हो गया और पॉजिटिव यहां लग गया। अब वाटर का क्या होगा? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, और फाइनली ये एक टर्शरी अल्कोहल फॉर्म कर लेगा। मतलब क्वेश्चन कहां से पूछ रहा है? क्वेश्चन का पूरा मोटिव है कि तुम्हें शिफ्टिंग आनी चाहिए, तुम्हें पूरी तरीके से रिंग एक्सपेंशन आना चाहिए। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है, क्वेश्चन की थीम को समझो, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। क्या ब्रोमीन हटेगा और पॉजिटिव लगेगा? पॉजिटिव की शिफ्टिंग हो सकती है क्योंकि यहां रेजोनेंस मिल रहा है इसको, और फाइनली वाटर का क्या हो जाएगा? अटैक हो जाएगा। तो बताइए क्या OH यहीं लग जाएगा? और आप आंसर को इजीली ड्रॉ कर सकते हो। अब आप सीख चुके हो पूरी तरीके से किस तरीके से SN1 reaction प्रोसीड हो रही है, तो आपको मेरे ख्याल से SN1 में कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी। नेक्स्ट देखिएगा, ब्रोमीन जब हटेगा बेटा ये रिंग एक्सपेंशन नहीं करेगा क्योंकि ये इतना स्टेबल कार्बोकैटायन है जिसे हम बोलते हैं डांसिंग रेजोनेंस। इसका मतलब कभी भी टर्शरी पे, कभी भी थ्री मेंबर के जस्ट कनेक्टेड पे कार्बोकैटायन हो तो वो हमेशा कौन सा केस होता है? डांसिंग रेजोनेंस का केस होता है। तो क्या वो कभी रिंग एक्सपेंशन करेगा? कभी नहीं करेगा। इसका मतलब फाइनली ये C S three O H जब अटैक करेगा तो H plus protonate हो जाएगा और O C S three अटैच हो जाएगा, मतलब एक ईथर फॉर्म हो जाएगा। वाटर होता तो अल्कोहल फॉर्म हो जाता, आरओएच है तो OR substitute होगा, और OR substitute होने से क्या बनता है, ईथर बनता है। तो इस तरीके से अपन ने SN1 reaction को पूरी तरीके से समझा और आप पूरी मेहनत से इसे समझ रहे हो बेटा, ठीक है। तो इसी तरीके से लगे रहेंगे और आगे कई सारी reaction को अपन कंप्लीट करते रहेंगे। तो best of luck for your JEE ADVANCED 2023। Thank you बच्चों।